जब सबसे पहले साबुन बना होगा और किसी ने अपने हाथ पर लगाया होगा तो उसमें से निकला होगा एक बुलबुला, और जब एक बुलबुले से दूसरा और दूसरे से तीसरा निकलता चला गया होगा तो ऐसा लगा होगा कि इन बुलबुलों का तो कोई अंत नहीं है। साथियों, ये मैंने एक आपको जो है रेफरेंस इसलिए दिया क्योंकि आज का टॉपिक हमारा एक ऐसा है जो कि शुरू तो कर दिया था हमने, बहुत दिन पहले शुरू किया था, लेकिन उसमें रोज़ नई नई कोई ना कोई बात निकल के सामने आती है और ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। इसको साधारण भाषा में हम कहते हैं किचकिच, किचन की किचकिच वास्तुशास्त्र में। आओ सुलझाएं हम सब मिलकर। आइए देखते हैं क्या है इसके सॉल्यूशंस। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आज आपके लिए वो टॉपिक लेकर आया हूं कि जो कि बढ़ता जा रहा है, च्युइंगम की तरह से फैलता जा रहा है, खत्म होने का नाम नहीं लेता, क्योंकि किचन जो है रोज अपना अपना रूप बदलती रहती है। एक पहले किचन हुआ करती थी, दादी नानी की हुआ करती थी, गांव में आपकी हुआ करती थी, चूल्हे पे खाना बना करता था और खाना बनने के साथ साथ दूसरे चूल्हे के ऊपर दूध उबला करता था। एक और हारा कहीं होता था जहां पशुओं के लिए आप जो है दलिया बनाया करते थे, और इसी तरह से बहुत सारे काम हुआ करते थे। ज़माना गया, नया ज़माना, नए ज़माने में नई किचन और नई किचन में नई नई बातें, और वास्तुशास्त्र ने आने के बाद जब आपके लिए कुछ सवाल खड़े किए तो आपको जवाब नहीं मिलता उसका। साथियों, जवाब तो आपको तब मिलेगा जब आप उसकी गहराई में जाएंगे, कारण समझेंगे, लॉजिक समझेंगे, और साइंटिफिक अगर आपने उसका रीजन समझ लिया तो समस्या को समझाना सुलझाना बहुत आसान हो जाएगा। आइए, किचन, किचन में क्या क्या चीज़ें होती हैं? कहेंगे भारद्वाज जी किचन में क्या होगी, एक फायर होगा, एक बर्तन धोने का पानी, और क्या है? नहीं, किचन में तो आज की डेट में बहुत कुछ है। बर्तन धोने के लिए जगह होती है, आपका सिंक होता है, वो सिंक भी एक नहीं होता, एक दो तीन चार कितने होते हैं आपको बताते हैं। पहला जो सिंक होता है किसी भी किचन के अंदर, एक तो होता है आपका बर्तन धोने के लिए, दूसरा सिंक होता है उसको हम कहते हैं फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के लिए, आमतौर पे मॉडर्न किचन में बनता है, और जहाँ पर कि आप अपने जो है फ्रूट और सब्जियां धोया करते हैं। और हाँ, जहाँ पे जो है धर्म कर्म का ज़्यादा ही पालन किया जाता है, वहाँ पर आपके जो पूजा के बर्तन होते हैं वो भी एक साफ सुथरे सिंक में धोए जाते हैं, झूठे बर्तनों वाले सिंक में बर्तन नहीं धोए जाते। इसके अलावा एक सिंक ऐसा होता है जिसमें झूठे बर्तन इकट्ठे किए जाते हैं, एक सिंक ऐसा होता है जिसमें कि साफ बर्तन रखे जाते हैं, और उसी किचन में कहीं पर आजकल डिश वॉशर भी लगा दिया जाता है। चिमनी होती है हर किचन के अंदर, मिक्सी होती है, माइक्रोवेव, ओटीजी, न्यूमरस चीज़ें, और एक बड़ा सारा फ्रिज।
सबकी दिशाएं अपनी अपनी फिक्स वास्तुशास्त्र के अनुसार किस तरह से की जाती हैं। अब क्या होता है, बहुत बार किचन आप कहते हैं सर हमारी किचन तो सही ठिकाने पर बनी नहीं, किचन का ठिकाना क्या होता है ये भी आपको बता देता हूँ। चलने जाने से पहले सबसे पहले नोट करिए, किचन आपकी आग्नेय कोण में होनी चाहिए, साउथ ईस्ट में यानी दक्षिण पूर्व में होने चाहिए। दक्षिण पूर्व जो है आग्नेय कोण होता है, वहाँ पर जो है सन ट्रांजिट करता है। यह है इसके पीछे एक साइंटिफिक लॉजिक, जहाँ पर कि अल्ट्रावायलेट यूवी वन, यूवी टू में, यूवी टू से यूवी थ्री में कन्वर्ट होती चली जाती हैं और उनकी जो वेवलेंथ होती है वो घटती है। वेवलेंथ के घटने से फ्रीक्वेंसी बढ़ती चली जाती है। इस कारण जो है साउथ ईस्ट को हम कहते हैं आग्नेय कोण, अग्निकोण। वास्तुशास्त्र का कोई भी नियम ऐसा नहीं है जिसके पीछे कोई ना कोई बहुत ज़्यादा ठोस साइंटिफिक रीज़न ना हो। मानने वाले मानते हैं, नहीं मानने वाले ना माने, हमें क्या ले। मानना तो इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये विज्ञान है, आपकी सेहत से इसका बहुत गहरा संबंध है। और हाँ, खास तरीके से महिलाओं का जो कि किचन में काम करती है, भार-, भारतीय परिप्रेक्ष्य में ज़्यादातर जो है हम लोग गृहिणी कह-, कहते हैं, तो जो महिलाएं हैं, महिलाएं ही ज़्यादातर किचन में काम करती हैं। करने को तो पुरुष भी करते हैं, बहुत अच्छा खाना बनाते हैं। आगे लेके चलता हूँ मैं, यदि किचन आपकी किसी भी गलत दिशा में बनी हो, साउथ ईस्ट में ना हो, तो मैं एक बात आपको बताता हूँ, जो दूसरी जगह बनती है वो बनती है इसके लिए नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम वायुकोण इसको बोलते हैं हम लोग। नॉर्थ वेस्ट का मतलब हो गया उत्तर और पश्चिम के बीच की जगह, पश्चिम उत्तर भी इसको कह देते हैं। वहाँ पर भी किचन बहुत अच्छी रहती है, लेकिन वहाँ पर पॉजिटिव नहीं, वहाँ पर न्यूट्रल होती है, ज़ीरो कहते हैं हम। ज़ीरो का मतलब नाइदर गुड नॉर बैड, ना तो अच्छी ना बुरी, लेकिन अगर उसकी सेटिंग भी आप वास्तु से कर लेंगे वो भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। वहाँ पर भी आपका जो फेस है वो ईस्ट में होना चाहिए, पानी वहाँ पर भी नॉर्थ में होना चाहिए, सिंक आपका मजबूरी में वेस्ट में भी फेस कर सकते हैं अगर आप नहीं कर पाए ईस्ट में तो। अब देखिए क्या क्या करना होता है आपको। किसी भी किचन में, किसी भी किचन में आपको कई की चीज़ें हो आपके पास होती है। एक तो देखिए फायर प्लेस आपके पास होता है। ये जो फायर प्लेस है इसका आपको पूरब की दिशा में पूरब वाले स्लैब के ऊपर होना ज़रूरी है। अगर किचन कहीं भी बनी है आपकी North-East में, उत्तर पूरब में, पूरब में, उत्तर में, कहीं पर भी है, South-West में, इवन नैऋत्य कोण में अगर बनी हुई है, तो आप अगर फायर को ठीक कर लेते हैं तो ये मान लेना कि 25%, 25% तो आपने रेमेडी कर ही ली। इसके अलावा दूसरी चीज़ आपकी किचन में क्या होती है, दूसरी चीज़ वहाँ पर होती है पानी का स्थान, जिसको हम कहते हैं सिंक। ये देखिए, ये जो है ये सिंक है पूरा का पूरा। इस सिंक में आपने बर्तन धोने होते हैं, इसको हमेशा रखना है आपने उत्तर दिशा में, उत्तर पूरब में कोने में नहीं करना, क्योंकि गैस और पानी दोनों को, आग और पानी को दोनों को एक ही स्लैब पर कभी नहीं लेते। अगर बाई चांस मजबूरी में आपको लेना पड़ता है तो उनके दोनों के बीच में एक फट्टा खड़ा कर दें, एक प्लाई खड़ी कर दें, बोर्ड खड़ा कर दें वर्टिकल, ताकि आग और पानी दोनों एक दूसरे को देख नहीं पाएँ। और अगर ये भी ना कर पाएँ तो बड़ा आसान तरीका है, जब फायर यूज़ करते हैं तो वाटर को यूज़ ना करें, जब वाटर यूज़ करते हैं तो फायर यूज़ ना करें। यानी आग जब जल रही हो तो पानी के बर्तन धोने से बचें, और अगर पानी चल रहा हो तो फायर को दो मिनट के लिए बंद कर दें। ये भी एक बहुत आसान तरीका होता है बिना तोड़फोड़ का। Dr Anand Bhardwaj आपको बिना तोड़फोड़ के उपाय बताते हैं और बिल्कुल फ्री के उपाय बताते हैं, जिसमें कोई खर्चा आपको नहीं करना पड़ता। इसके अलावा अगर किचन आपकी बन जाए बाई चांस किसी ऐसी जगह पर जहां नहीं होनी चाहिए, तो एक फार्मूला आपके पास और भी होता है। हमको आर्टिफिशियली South-East में, दक्षिण पूर्व में, आगने कोण में हमें एक आर्टिफिशियल तरीके से वहाँ पर हमें इंफ्रारेड पैदा करनी चाहिए। इंफ्रारेड कैसे होता है? जैसे फायर से पैदा होता है इंफ्रारेड, वैसे ही रेड बल्ब जो है इनसे भी पैदा होता है। इसको अगर आप अपने घर के South-East में, उत्तर पूर्व में, वहाँ चाहे आपका स्टोर बना हुआ है, वहाँ पे टॉयलेट बना है, जो कुछ भी बना है South-East में, दक्षिण पूर्व में, वहाँ पर इसको यूज़ करना है। किचन तो है ही नहीं वहाँ पर, अगर किचन होती तो हमें बल्ब यूज़ ही ना करना पड़ता अगर South-East में होता तो। इसके अलावा ध्यान कर लेना एक बहुत आसान तरीका, ये देखिए, आप अपनी किचन में रेमेडी करने के लिए बहुत आसान तरीका बताता हूँ। किचन का जो पूरब की दीवार होती है, वैसे तो किचन का जो स्लैब होती है अगर उस पर आप ग्रीन पत्थर लगाते हैं तो बहुत अच्छा रहता है, उसके जो गामा रेडिएशंस होते हैं वो विद इन कंट्रोल लिमिट होते हैं, कभी नुकसान नहीं करते। लेकिन अगर उस किचन के अंदर आपने अगर ईस्ट की दीवार के ऊपर, पूरब की दीवार के ऊपर अगर आप ग्रीन कलर कर लेते हैं तो भी ये मान के चलना कि ये आपकी एक बहुत अच्छी रेमेडी बनती है। और जो ग्रीन कलर है ये हल्का हो भारी हो, गहरा हो हल्का हो, इससे अंतर नहीं पड़ता, आंखों को अच्छा लगना चाहिए, ये ध्यान कर लेना। इसके अलावा एक बहुत आसान तरीका और बता रहा हूँ मैं आपको कि आपको मैं बताता रहता हूँ कि जहाँ पर भी आपको एनर्जी की को फिल्टर करना है, सी सॉल्ट यूज़ करें, कच्चा नमक, सी सॉल्ट, कच्चा नमक जो मैं टॉयलेट की रेमेडी के लिए बताता हूँ, टॉयलेट को ठीक करने के लिए। और बहुत से लोग हमसे क्वेश्चन करते हैं कि सर ये सी सॉल्ट हमें मिल नहीं रहा कहीं से, और मैं कहता हूँ बाज़ार में बहुत सस्ता मिलता है, ये आठ दस रुपये किलो मिल जाता है। नेट से लेंगे तो आपको महंगा मिलेगा, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये, पाँच सौ रुपये कुछ भी ले लेगा वास्तु वाला, क्योंकि मैंने आपको बहुत बार कहा है वीडियो के अंदर कि वास्तु वालों की इंटेंशन आपसे पैसा खींचने की होती है। ये दस रुपये वाली चीज़ को अगर वो चार सौ रुपये किलो बेचते हैं, उनका धर्म उनका ईमान, लेकिन आपको कहाँ से मिलेगा ये बता देता हूँ मैं। गाँव में आज भी खाते हैं लोग, इसमें आयोडीन नहीं होती, इसलिए लोगों ने खाना इसको बंद कर दिया। आप किसी आइसक्रीम वाले से पूछें, वो बता देगा कहाँ से मिलेगा। आजकल घरों के अंदर वाटर फिल्टर लगते हैं, वाटर फिल्टर वाले इसको यूज़ करते हैं, पानी को साफ़ करने के काम आता है। तो जो पानी वाली एजेंसी होती है, आपका जो आरओ सिस्टम वाला होता है, आप उससे पता कर लेंगे, वो बता देगा इसका कट्टा मिलता है बीस किलो, बीस किलो का, पच्चीस किलो का, बहुत सस्ता कट्टा मिलता है, सौ, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये का मिल जाता है, बहुत सस्ता है ये।
इसके अलावा बिजली वाले से पता कर लेना, बिजली वाले अर्थिंग में डालते हैं इस नमक को, बहुत आसानी से मिलने वाला, आप इतने परेशान ना हो। मेरे पास सवाल आए बहुत सारे कि सर मिल नहीं रहा, मिल नहीं रहा। अब क्योंकि हमने खाना बंद कर दिया इसलिए आपको पंसारी से मिलना बंद हो गया। वेरी सिंपल, पहले आप जब घर में आइसक्रीम जमाया करते थे मशीन चला के, उसमें भी डाला करते थे नमक, इसलिए ये इतना दुर्लभ नहीं है। थोड़ा सा प्रयास करो, कोशिश करो, आप अपने सिक्योरिटी गार्ड से बोलो, अपने गांव से ला देगा, कहीं से भी ला देगा, बहुत आसानी से मिलेगा। इसके अलावा मैं आपको लेके चलता हूँ एक और रेमेडी आपको बताता हूँ जो कि बहुत आसान है। अगर आपका पानी, आप बहुत बार हमसे पूछते हैं कि सर पानी हमारा साउथ में आ गया, वेस्ट में आ गया, दक्षिण में आ गया, पश्चिम में आ गया, कहीं भी आ गया, पानी का मतलब समझते हैं पीने का पानी, आरओ सिस्टम जो फिल्टर होता है हमारा वो हो सकता है। इसके अलावा बर्तन धोने का सिंक हो सकता है, फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल का हो सकता है। अगर ऐसा कोई सिंक, वाटर बॉडी अगर आपकी साउथ में आ गई है, South-East में आ गई है, दक्षिण पूर्व में आ जाती है, South-West में आती है, तो आपने क्या करना है, एक पानी का घड़ा, कोई भी पानी का बर्तन उत्तर दिशा में रख लेना किचन के अंदर, और इस पानी को यूज़ करना है, बदलना है रोज़ इस पानी को आपने। इसको पानी को पीने में यूज़ करिए। घड़े का पानी बहुत अच्छा होता है, सर्दियों में, गर्मियों में, हर मौसम में पी सकते हैं। और गर्मियों में तो बजाय फ्रिज का अगर आप इसका पानी पिएंगे घड़े का, तो बहुत बड़ा अमृत होता है ये, तो इससे अच्छा तो कोई अमृत नहीं है। छोटी छोटी रेमेडी बिना खर्चे की होती हैं और आपको जो है इस मुसीबत से बाहर निकालती है, जहां पर आपके मन में जो है चिंता खा जाती है आपको गलत दिशा में बनी हुई किचन की। साथियों मेरे साथ चलते हैं और आपने मुझे अपना गुरु माना हुआ है, मानते हैं कि भारद्वाज जी बहुत अच्छी बातें बताते हैं, तो अब तक जो आपका गलत बन गया था वो तो बन गया था, लेकिन आज के बाद आपसे गलती ना हो, यही हमारे लिए सबसे बड़ी शिक्षा है। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, नहीं किया तो अभी कर लेना, बहुत ज़रूरी है, बहुत काम की बातें इसमें होती हैं, छोड़ने का नहीं है। और हाँ, अच्छा लगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक और शेयर कर देना अपने सोशल मीडिया पे। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करूंगा, ऐसा ही कोई टॉपिक लाऊंगा जिसको आप ढूंढ रहे हैं बहुत दिन से और आपको वो चिंता सताई जा रही है कि क्या होता है वास्तु इस फैक्टर का। तब तक के लिए दें आप मुझे विदा, नमस्कार, धन्यवाद।